सर्दियाँ आते ही गाजर मूली गोभी के अचार की डिमांड बढ़ जाती है और हो भी क्यों ना, ये बनता ही इतना चटपटा है और हर खाने के स्वाद को दुगना कर देता है। तो आज हम इसके दो तरीके लेकर आए हैं, एक तो तेल के साथ बनाएंगे और एक इसको बनाएंगे बिना तेल के साथ, यानी सूखा, और दोनों कंडीशन में ये महीनों तक चलेगा अगर आप कुछ खास tips एंड tricks को फॉलो करें। हेलो फ्रेंड्स, Sonia's Kitchen में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं इस गाजर मूली गोभी के अचार को महीनों तक चलने वाला घर में बहुत आसानी के साथ कैसे बनाते हैं। तो अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली है ये कुछ गाजर, मूली और गोभी। तो जो गाजर है वो मैंने आधी किलो ली है और ये देखिए बिल्कुल फ्रेश और रेड रेड गाजर है, और साथ में दो मूली और ये दो गोभी ली हैं। तो बस इनको अब हम पहले इनको छील कर अच्छे से धो लेंगे और फिर हम इनकी कटिंग करेंगे। तो चलिए, तो यहाँ पर देखिए मैंने गोभी को तो काट ही लिया है धोने के बाद, तो कुछ ऐसे पतली पतली सी स्लाइस कर ली हैं। तो इससे जो होता है ना, अचार में का जो मसाला होता है वो अच्छे से कोट होता है। और साथ में ये जो गाजर मूली को भी मैंने घिस लिया था, ऊपर से मतलब छील लिया था, और इनको भी मैंने धो लिया था और इनकी भी अब हम slices कर लेंगे। तो ये देखिए slices कर ली हैं। तो आप अपने हिसाब से इनको मोटा पतला जिस हिसाब से आपको slices करनी है वो कर सकते हो। और ये देखिए बस इसके बाद अब हमें इनमें धूप लगानी है। अगर धूप अच्छी है तो एक दिन की धूप बहुत है, वरना दो दिन सुखाइए या फिर आप पंखे की हवा में भी इनको सुखा सकते हो। तो यहाँ पर ये देखिए मेरे पास धूप आ गई थी काफ़ी अच्छी, तो एक दिन की धूप लगी थी। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी जो गाजर मूली और गोभी का मॉइस्चर है वो उड़ गया है। गोभी को तो मैंने बल्कि कपड़े पर ही रखा था क्योंकि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर ज़्यादा होता है। और ये देखिए वैसे तो मूली में भी होता है। तो चलिए अब इनको एक ही बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और इससे क्या होगा कि अभी हम इसमें नमक और हल्दी डालेंगे तो इनका दूसरे तरीके से भी पानी यहाँ से निकालेंगे। तो नमक यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ टीस्पून भर के डाला है और साथ में यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। हल्दी से इसमें एक नेचुरल कलर आएगा। और बस ये डालने के बाद इसको हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लें इस तरीके से। और इसको हम कम से कम एक घंटा यहाँ पर रखेंगे ढकने के बाद। और फिर इसका जो पानी रिलीज़ होगा ना, उसके बाद हम फिर से अपने गाजर मूली गोभी को सुखाएंगे। तो ये देखिए ये प्रोसेस आप ज़रूर करें। और इसको हम ढक देते हैं यहाँ पर। इसका कलर भी कितना अच्छा आ रहा है, नेचुरल कलर आ रहा है हल्दी की वजह से। और ये देखिए तो एक घंटे के बाद मैं जब चेक करती हूँ तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें कितना पानी ये रिलीज़ किया है इसने, जबकि हमने इसका नेचुरल तौर पे पानी काफ़ी उड़ा दिया था। तो ये देखिए, तो बस अब अपने जो ये सब्जियां हैं इनको इसमें से निकाल कर एक सूखे वाले पॉट में डाल दें, क्योंकि हमें इनको फिर से धूप लगानी है। तो धूप यहाँ पर मैंने तो जैसे काफ़ी तेज़ धूप है तो एक दिन की धूप में सूख जाते हैं, नहीं धूप है तो पंखे की हवा में भी सुखा सकते हो। और ये पानी देखिए आप, इसको फेंक दीजिए और जो remaining हमारी सब्जियां हैं वो दूसरे बर्तन में मैंने डाल दी हैं। तो बस यहाँ पर हमें इनको सुखाना है।
तो जैसे मैंने बोला, अगर आपको इनको अच्छे से फैला दें और अगर आपको धूप नहीं मिलती है तो पंखे की हवा में भी आप इसको सुखा सकते हो। बस मोटो यह है कि ये सूखने चाहिए अच्छे से। इतना ये सूखते हैं, इतना अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पीली सरसों ले ली है। पीली सरसों के बाद हम यहाँ पर राई डाल रहे हैं, इससे खटास बहुत अच्छा आता है। ये नहीं है तो आप काली सरसों भी ले सकते हो। और साथ में डाल रहे हैं यहाँ पर जीरा, तो जीरे से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर साबुत धनिया डाल दिया है और साथ में डाल दी है सौंफ, ये जो थोड़ी मोटी सौंफ है वो डाली है। और थोड़ा सा मेथी दाना डाला है, मेथी दाना कम ही डालें। और लो मीडियम फ्लेम पर बस हम इसको चलाएंगे। तो बस इतना ही चलाएं या इतना ही हमें गर्म करना है कि इसका मॉइस्चर थोड़ा सा उड़ जाए, इसमें से हल्की हल्की एरोमा आने लगे और ये हल्के से क्रिस्पी हो जाए, बस इतना ही हमें इनको सेक लेना है। और ये देखिए प्रॉपर सीख कर ये तैयार है। यहाँ पर गैस को बंद कर दें और गैस को बंद करने के बाद हम इसको किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिससे कि ये ठंडे हो जाएं थोड़े और फिर हम इनको दरदरा पीस लें। तो बस इसको फैला दिया है। इतना ये ठंडे होते हैं इतना हम अपना तेल गरम कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने वही पैन ले लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है सरसों का तेल ले रहे हैं। तो यहाँ पर 1 कप सरसों का तेल डाला है और मैं हमेशा कहती हूँ पहले तेल को बिल्कुल धुआं आने तक इसको हम पका लेंगे और जब ये धुआं आ जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा, फिर हम गैस को बंद कर देंगे और फिर इसको हम ठंडा करके यूज़ करेंगे। तो ये देखिए धुआं निकलना शुरू हो गया है, कलर चेंज हो गया है तेल का, गैस को बंद कर दिया है और जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसको यूज़ करेंगे। इतना ये ठंडा होता है इतना अपने मसाले पीस लेते हैं। तो उसके लिए मैंने जार ले लिया है। तो ये देखिए जो दाग लगा हुआ है ना, ये मैंने कच्ची हल्दी का वीडियो बनाया था जो मैं हमेशा बोलती हूँ, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, उस पर आपका बहुत प्यार मिला है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो अपने मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं जो अभी हमने भुने थे और इनको बस हमें कॉरसली पीसना है। यहाँ पर बहुत फाइन पाउडर ना बनाएं, बनाएं, बस दरदरा सा इसको पीस लें। तो ये देखिए पिस के तैयार है। मैं आपको दिखाती हूँ कितना दरदरा ये रखना है। ये देखिए इससे क्या होता है ना, इसका टेस्ट भी अच्छा आता है अचार के साथ ना, और जब हम इनको खाते हैं ना तो मुंह में जो क्रंचीपन आता है वो इसी से आता है। तो इधर हमारा देखिए अचार भी सूख गया है, मतलब सब्जियां सूख गई हैं। ये देखिए इसमें मॉइस्चर नहीं रहा है, बहुत अच्छी सी सूखी हैं, फ्लेक्सिबल भी हैं। और ये देखिए आप, तो बस ये अच्छे से सूख गई हैं। इन सबको हम एक जगह कर लेंगे और अब हम अपना फाइनली तौर पर अपना अचार बनाएंगे। तो कोई भी बड़ा बर्तन ले, सूखा, कोई भी सूखा बड़ा बर्तन जैसे प्रांत ले लें या कुछ भी बड़ा कढ़ाई ले लें, उसमें ये सारा का सारा सब्जियां डाल दें। और उसमें मैं डाल रही हूँ अब Kalonji. Kalonji काफ़ी हेल्दी होती है, इसमें रेयर एलिमेंट ओमेगा थ्री होता है, ज़रूर डालें इसको। और साथ में डाल रहे हैं अजवाइन जो कि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। और यहाँ पर हींग डाल रही हैं, हींग आपके स्ट्रेंथ के हिसाब से डालें, कितना पावरफुल है आपका हींग उस हिसाब से कम ज़्यादा करें। और अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं हल्दी, हल्दी पहले भी डाली है तो उस हिसाब से आप हल्दी को डालें। अब डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च जो कि इसको अच्छा कलर और टेक्सचर देगी। मैं यहाँ पर कोई तीखी मिर्च यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर लाल तीखी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं और हरी मिर्च का भी कर सकते हैं, लेकिन उसको सुखाने के बाद।
तो अब इसमें डाल देते हैं नमक। तो नमक हमने पहले भी डाला है तो लेकिन वो निकल चुका था, फिर भी हिसाब से नमक डालें बैलेंस करते हुए। तो ये नमक डाल दिया। फाइनली हम डाल देंगे इसमें अपने मसाले जो हमने अभी पीस के रखे हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इन मसालों की वजह से इसमें। और बस इनको अब हम अच्छे सूखे स्पैटुला से मिक्स करेंगे। तो अचार बनाते समय सावधानियाँ यही रखनी है कि आपको साफ़ सूखा बर्तन यूज़ करना है, गीले हाथ नहीं लगाने हैं और जो भी आप स्पैटुला यूज़ कर रहे हो वो भी बिल्कुल सूखा होना चाहिए। अब इसमें सरसों का तेल डाल दिया है जो ठंडा हो गया था, तो आधा सरसों का तेल यानी आधा कप डाल रहे हैं अभी, पूरा सरसों का तेल नहीं डाला है, वो हम बाद में उसको जब फाइनली पोट में डालेंगे तब मिक्स करेंगे। तो ये देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर दें तो ये बहुत ही अच्छा अचार बनता है और ये महीनों चल जाएगा, बस दो से तीन दिन की धूप दिखाने के बाद। और बहुत ही अच्छा खटासपन आता है क्योंकि हमने जो इसमें राई डाली है ना, हमने कोई और प्रिजर्वेटिव्स इसमें नहीं डाले, बस इसी तरह से ये अचार को बनाया है। आप इसको एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए अचार बनकर यहाँ पर तैयार है। तो बस अपने हम पॉट में डाल देते हैं इस अचार को। तो हमेशा मैं ग्लास की ही बर्नी यूज़ करती हूँ या चीनी मिट्टी की बर्नी यूज़ करें। और ये देखिए साफ़ सूखा बर्नी यूज़ करें तो आपका अचार जो है वो लंबे टाइम तक चलता है। तो बस आज की अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर दें और इसको शेयर भी करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में। तो ये देखिए अचार इस तरह से डालने के बाद अब हम इसमें इस वाले पोर्शन में मैं सरसों का तेल डालूँगी। तो ये देखिए अच्छे से इसको दबा दिया है इधर। और यहाँ पर जो वो बचा हुआ सरसों का तेल था ना ठंडा करके, अगर आप बाद में भी डालना चाहें ना सरसों का तेल बाद में भी डाल सकते हो, लेकिन गर्म करने के बाद ठंडा करके ही तेल को डालें। तो यही इसके tips एंड tricks हैं। और फाइनली इसको बंद करने के बाद आप यहाँ पर दो से तीन दिन की धूप दिखा देंगे ना तो बस अचार बहुत अच्छे से उठ जाता है और इसमें बहुत ही अच्छा खट्टापन आता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बाकी का जो पोर्शन है वो मैंने दूसरी बर्नी में डाल दिया है। इस बर्नी को मैं, इसमें मैं तेल नहीं डालूंगी, इसको जस्ट ऐसे ही बंद करके हम ऐसे ही बनाएंगे। तो ये वाला भी वर्जन बहुत अच्छा बनता है, बहुत ही टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। तो बस आज की वीडियो में तो इतना ही है। मेरी वीडियो अगर आप लाइक कर रहे हैं तो लाइक तो ज़रूर कीजिए, लेकिन अगर आप अभी-अभी मेरे चैनल पर आए हो तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल के साथ कीजिए, जिससे कि मेरे सारे के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें जो भी मैं अपलोड करती हूँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही है। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी फ्रूटफुल वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.